अगर भाई साहब आप Bihar में पैदा लिए हैं तो आपको तीन चीज़ की तैयारी करनी है, आईएएस, आईएएस एंड आईएएस। तो उसी तरीके से मेरी भी शुरुआत हुई। मैंने पापा से कहा कि सब कुछ सही चल रहा है, सोच रहा हूँ मैं थिएटर ज्वाइन करूँ। मेरे को सीधे पापा का <laughs> चाटा यहाँ लगा और उन्होंने कहा कि इकलौते लड़के हो घर के, घर की इतनी सारी जिम्मेवारियाँ हैं, छप्पर को प्लास्टर में, प्लास्टर को संगमरमर में बदलना है। और ये शुरू होती है एक बिहारी बाप की, एक बिहारी बेटे की बीच द्वंद्व की कहानी। गोबर से सने हाथ से जब हमने ज्वाइनिंग लेटर देखा तो मेरे आंख में आंसू थे और पापा ने कहा कि तुम कर लिए जो करना चाहते थे। हेलो हाय नमस्कार, मेरा नाम है Ujjwal श्रीवास्तव और अमूमन Viral Kalakar यूट्यूब चैनल पे आपने कई किरदारों में मुझे देखा होगा। इस पे एक लाइन है कि गीली मिट्टी से सना आकार हूँ मैं, गौर से देखो Viral Kalakar हूँ मैं। बट आज दिन इसलिए भी खास है क्योंकि आज बातें Bihar की होंगी, संघर्ष Bihar का होगा, सफलता Bihar की होगी। क्योंकि Bihar एक ऐसा जगह है जहाँ से अगर हम सपने देखने की शुरुआत करते हैं तो पता है क्या, सीधे आईएएस बनने की देखते हैं। आईएएस वो जो एकेडमिक्स का सबसे बड़ा पद है, आईएएस वो जो देश का बहुत मजबूत स्तंभ है। वहीं से हमें नींव मिलती है कि भाई हमारे पास कुछ हो या ना हो, सपने देखो तो टॉप नोच के। जैसे कि मेरी भी कहानी की शुरुआत ऐसी हुई, मैं रोहतास ज़िले के, Bihar के रोहतास ज़िले के विक्रमगंज शहर के शिवपुर गांव में पला बढ़ा। मेरी शुरुआती परीक्षा वहीं के स्कूलों से हुई और बचपन से जैसे सबके घर में भौकाल होता है कि अगर भाई साहब आप Bihar में पैदा लिए हैं तो आपको तीन चीज़ की तैयारी करनी है, आईएएस, आईएएस एंड आईएएस। तो उसी तरीके से मेरी भी शुरुआत हुई और मुझे याद है कि जब भी मुझे बोला गया, जब भी टीवी पे अगर कुछ देख रहे हो या फिर किसी भी तरह से, तो वो आईएएस का पावर, आईएएस का भौकाल मेरे पापा ने दिखाने की बहुत कोशिश की। और जब हम छोटे होते हैं ना तो हम हम दुनिया देखे नहीं होते हैं, समाज को जाना पहचाना नहीं होता है, तो जो भी हमें बोल दिया जाता है बस उसी के पीछे लग जाता है कि हाँ भाई आईएएस कोई ऐसा चीज़ है जो मुझे दौड़ के बस उसको ला करके अपने पापा के सामने रख देनी है। पढ़ाई पे भी अगेन फोकस, मैं सच बताऊं अ, मैं पढ़ने में बहुत सही था, बहुत लाइक इतना कि उस समय जब चोरी वोरी नहीं हुआ करता था तो पाँच दस लड़के ही फर्स्ट डिवीजन लाते थे and I was one of them, तो ये कह सकते हैं। फिर अ, एक कहा गया कि चलो टेंथ तक तो पढ़ाई तुमने कर ली, अब आगे क्या करना है। तो हमारे यहाँ ऐसा होता है कि हमारे अ, पापा अगर मान लो कि दसवीं तक उनको पता है कि ये ये पॉसिबिलिटीज़ हैं, बट आगे के लिए ना रिश्तेदारों को बुलाया जाता है, जैसे जीजा जी आ गए, फूफा जी आ गए, मौसा जी आ गए। और उसमें भी सबसे ज़्यादा जो पढ़ा लिखा आदमी होता है उस व्यक्ति की बातों की बहुत वैल्यू होती है। तो हमारे जीजा जी थे, तो उन्होंने आके कहा कि चलो आई एस वाई एस तो ठीक है, ग्रेजुएशन के बाद होता है। तभी पहली दफ़ा पता चला कि ओके ग्रेजुएशन के बाद इसकी तैयारी होती है। उन्होंने कहा कि इसको पटना भेज दिया जाए और अभी क्या है कि लगे हाथ आईआईटी की भी तैयारी करा दिया जाए, ट्रिपल ई की भी तैयारी करा दिया करा दिया जाए। मुझे अब ऐसा लगता है कि यार मतलब कोई काम ना हो तो तैयारी करा दो, एसएससी की तैयारी करा दो, किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करा दो, ट्रिपल ई की तैयारी करा दो। तो इतना सारा बोझ देकर, मुझे अभी भी याद है जब मैं गांव से पटना निकल रहा था तो स्प्लेंडर प्लस बाइक थी मेरे पापा के पास, मम्मी पीछे पापा आगे, मैं बीच में बैठा था और सब कुछ डिसाइड हो चुका था एज जीजा जी सेड कि इसको पटना भेज दो। मैं एक्चुअली रो रहा था कि मैं वैसा बच्चा था कि मैं गांव से कभी भी पाँच किलोमीटर दूर बिना पापा मम्मी के जाता नहीं था, और अगेन सौ किलोमीटर दूर भाई, तब तो हमारे लिए सौ किलोमीटर बहुत दूरी होती थी, पटना जाना था। लिटरली मैं रो रहा हूँ कि मुझे नहीं जाना है, मुझे मैं यहीं से आईएएस बन जाऊंगा भाई, तभी तो मुझे पता भी नहीं था। कैसे कैसे करके मैं पटना आया। आ, हमारे लिए तब पटना भी एलए और वाशिंगटन डीसी जैसा ही होता था। वहाँ कोई नहीं, सारे लड़के अलग अलग इंग्लिश मीडियम के पढ़े हुए। छोटा शहर है पटना, लेकिन फिर भी इतने डिफरेंसेस होते हैं गांव से आए हुए लड़कों की कि वो बहुत बहुत दूरियां दिखती हैं। तो यहाँ पे आके मैं अकेले, वैसा कोई भौकाल नहीं, कोई माहौल नहीं, कोई नहीं पूछ रहा, I am just normal. तो फिर मुझे लगा कि यार कुछ तो करना चाहिए, मतलब पापा का I S Y S, जीजा जी का ट्रिपल ई I T तो चलता ही रहेगा, अपना भी तो कुछ होना चाहिए कि नहीं। <laughs> तो मैंने पापा को बोला कि पापा मुझे ना इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स करनी है और मैं ये कर लूँगा ना भाई साहब तो आईएएस भी बनूंगा तो थोड़ा इंग्लिश में अच्छा लगेगा कि मैं अपने पापा के बारे में इंग्लिश में इंट्रोडक्शन दूँ। तो <laughs> कहा कि ठीक है। तो मैंने स्पोकन क्लास ज्वाइन कर लिया। वहाँ से मेरी फिर भोकाल की कहानी शुरू हुई। और पापा को पता था कि बेटा पढ़ रहा है, जीजा को पता था कि तैयारी चल रही है, और मैं इधर स्पीकिंग क्लासेस वगैरह में नाटक वगैरह स्किट वगैरह करते रहता था। और एक दिन ऐसे ही कहानी याद है मेरे को कि मंच से मैं उतरा और किसी ने कहा कि भाई थिएटर ज्वाइन कर लो। देन अगेन वो लगा कि वहाँ बड़ा मंच होगा, ब-, बड़ी तालियों की गूंज होगी, बहुत ज़्यादा दर्शक होंगे। तो उस तरीके से मैंने थिएटर ज्वाइन किया। और ये शुरू होती है एक बिहारी बाप की, एक बिहारी बेटे की बीच द्वंद्व की कहानी। You know मतलब कोई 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 पिता चाहता है कि उसका बेटा इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, और कोई पिता चाहता है आईएएस बने। पर अभी भी Bihar में, शायद अब नहीं, पर उस समय एक पिता कभी नहीं चाहता था कि उसका बेटा थिएटर आर्टिस्ट बने, एक्टर बने, अभिनेता बने। तो इस द्वंद्व की कहानी में झूठ काम आता है। और कहते हैं कि जब आपको अपने सपने और अपने संघर्ष पे यकीन हो तो थोड़ा बहुत तो झूठ चलता है यार। वैसे भी अभिनय झूठ का ही है, अभिनेता झूठ का ही होता है। तो <laughs> मैंने पापा से कहा कि सब कुछ सही चल रहा है, मुझे सोच रहा हूँ मैं थिएटर ज्वाइन करूँ। मेरे को सीधे पापा का <laughs> चाटा यहाँ लगा और उन्होंने कहा कि इकलौते लड़के हो घर के, घर की इतनी सारी जिम्मेवारियां हैं, छप्पर को प्लास्टर में, प्लास्टर को संगमरमर में बदलना है, ऐसे करोगे तो कैसे चलेगा। अब दरअसल फंसते क्या है हम हम Bihar के लोग कि मम्मी पापा हमारे उस गांव के परिवेश में रहते हैं जहां उनको ये छोटी-छोटी चीज़ें ही दिखाई देती हैं कि या तो आईएएस बन जाओ, डॉक्टर बन जाओ, इंजीनियर बन जाओ या फिर कोई एकेडमिक्स का काम करो। एक्चुअली हमारे मम्मी पापा को ना वो दुनिया दिखाई आ, कभी गई ही नहीं हो, उन्होंने देखी ही नहीं हो, तो उन्होंने बड़ा डर सा लगा रहता है कि क्या कर लेगा। इसके लिए मैं अब जब सोचता हूँ तो जब भी हम परेशान हों कि अगर मैं अपने पापा से ये इस बात में नहीं बात कर सकते कि मुझे ये करना है, ट्राई करो आपकी कुछ ऐसी चीज़ें आसपास ढूंढी जाए जो उस करियर को, उस स्ट्रीम को सपोर्ट करे एंड पापा को कन्विंस करो। कोई माँ बाप, मैं सच कहता हूँ, कोई माँ बाप गलत नहीं होते और वो हमेशा आपके बेहतर के लिए ही सोचते हैं। तो उसी तरीके से मैंने सोचा कि अगर एक्टिंग पापा को बनाना है, थिएटर करने के लिए बनाना है, तो मैं उसके आसपास की ऐसी क्या चीज़ें ढूंढूं जो पापा की बातें रह जाएं और मेरी भी बातें रह जाएं। तो मुझे पता चला कि जर्नलिज्म जैसी कोई स्ट्रीम होती है, सब्जेक्ट होती है। अमूमन हमारे गांव में Bihar के लोग बहुत न्यूज़ देखते हैं, पॉलिटिकली बहुत करेक्ट होना होता है। तो पापा न्यूज़ देख रहे थे, मैंने पापा को, पापा ये मुझे बनना है, ये जो ये जो ब्लेजर्स पहने यहाँ पे अच्छे से माइक लगाए हुए देश दुनिया की खबरें पढ़ते हैं, मुझे ये काम करना है। पापा को तब लगा कि कुछ ऐसी बातें हैं जिसमें मेरा बेटा अलग भी साउंड करेगा। वही अगेन गांव वाला लड़का कि हाँ इनका बेटा कुछ अलग भोकाल कर लिया। पापा ने कहा चलो ठीक है, यही कर लो तुम। और जब कोई फैसला आपके करियर के आसपास आपके पिताजी भी लेते हैं तो कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ता है। पापा ने कहा ठीक है कर लो। पटना कॉलेज में मेरी नामांकन की गई, मैं वहाँ से अपनी पढ़ाई शुरू की मैंने। तो ये सिलसिला वैसे शुरू हुआ कि कॉलेज जाना आना, थिएटर की पढ़ाई शुरू हुई। मैंने डीडी Bihar पे एज एंकर काम करना शुरू कर दिया, रेडियो मिर्ची में एज अ असिस्टेंट आरजे काम करना शुरू कर दिया। तो मेरे पापा को लगा कि यार लड़के में कुछ तो बात है। डीडी Bihar चैनल उस समय का प्रेस्टिजियस चैनल आज भी है, तो उसमें मैं एंकरिंग करता था। तो गाँव वाँव में सबको पता चल गया कि फलाने का लड़का टीवी पे आया है। और आप समझिए कि गांव दराज में जहां नेटवर्क भी सही से नहीं आता हो, एंटीने के कई बार तार हिला करके <laughs> सास बहू की सीरियल मम्मी देखती हों, न्यूज़ के लिए पापा अपना समय निकाल के बैठते हों और उसमें उनका बेटा अगर टीवी पे आकर के कोई न्यूज़, कोई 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 शो होस्ट करे, सच में बहुत प्राउड फील होता है। और उस वो समय था जब मेरे फैमिली में मेरे पापा के प्रति, मेरे मम्मी के प्रति मेरे लिए इज्जत और बढ़ गई, मेरे लिए कॉन्फिडेंस और बढ़ गया। और ये सब चीज़ें जो तमाम तरीके से मैं बहुत बहुत ऐसे ही शेयर कर रहा हूँ कि मैंने एडिटिंग सीख ली, मैंने कॉलेज में एडमिशन ले लिया, ये वाकई आसान नहीं था। मुझे बहुत बात पता चला कि घर की स्थिति वैसी नहीं थी, पर मुझे पता चलने नहीं दिया गया कि घर की स्थिति वैसी नहीं है कि आप एडिटिंग सीख लोगे, आप आप पटना कॉलेज में सत्तर अस्सी हज़ार लगा के ग्रेजुएशन कर लोगे।
और आज जब भी मेरे पापा से बात होती है तो वो कहते हैं कि सच में पैसा नहीं था, पर पैसे कहाँ से आए, कैसे पूरे हुए, वो आज भी पता नहीं है। अब जब एक कंफर्ट जोन की बात आती है अपने लाइफ में कि यार यहाँ तो ये कर ही रहे ना, ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो अपने जॉब में हैं बट उनको करना कुछ और है, but that is comfort zone जो उनको उनसे बाहर नहीं निकालने दे रहा है। बट मैंने कहा कि लाइफ में बहुत कुछ फिक्स तो है नहीं मेरे, जैसे मेरा आईएएस बनने से लेकर ट्रिपल ई की तैयारी करने से लेकर के जर्नलिज्म की तैयारी करने से लेकर के इन तमाम झूठों के दरकिनार एक ऐसा सपना जो अभिनेता बनना और मुंबई जाना था। मैंने कहा कि जब ये करना है, जब इसके लिए मैंने पापा से तीन चार झूठ बोले हुए हैं, तो कंफर्ट जोन से बाहर निकलना चाहिए और अभिनय के लिए बहुत टाइम देना चाहिए। तो मैंने ऐसे छोड़ दिया, पर ये ऐसे छोड़ना इतना आसान नहीं था। ऐसे छूटने में मेरा छूट गया पॉकेट मनी, ऐसे छूटने में मेरा छूट गई एक पहचान जो छोटे शहर में एक आरजे, एक एंकर होने पे मिलती है। उसके बाद भी मैंने थिएटर पे अपना फोकस किया ज़्यादा और पैसों के लिए मैं बस कहीं-कहीं कुछ-कुछ स्किट शोज़ कर लेता था। जब जब रैलियां होती हैं उसमें जा कर के थिएटर्स होते थे, आप यकीन नहीं मानोगे तीन सौ रुपये पर शो मिलते थे और एक दिन में नौ दस शो करते थे, क्योंकि पैसे जल्दी कमा करके तैयारी <laughs> करनी थी। फिर हमने Viral Kalakar के नाम से एक यूट्यूब चैनल बनाया। बट इस इस बीच में कई लोग ऐसे भी थे जो कह रहे थे कि भाई अभिनेता बनना है तो माया नगरी ही है, मुंबई ही जाना होगा। बट सच बताऊं, हर वो पनपते अभिनेता की पहली ख्वाहिश होती है मुंबई, पर दरअसल बहुत सारे आ, लोगों की अपनी अपनी परेशानियां होती हैं, जैसे मॉनेटरी प्रॉब्लम होते हैं, पैसों की दिक्कत, फिर बहुत ऐसे होते हैं लोगों की कनेक्शंस नहीं होते, फिर बहुत ऐसे कमज़ोर दिल के लोग होते हैं जिन्हें पता होता है यार अभी तो माया नगरी इतनी बड़ी है, मैं सर्वाइव कैसे कर पाऊंगा, मैं तो किसी को जानता भी नहीं हूँ। And I was one of them. मुझे मुंबई से अभी कोई कनेक्ट नहीं था, पैसों की प्रॉब्लम थी। तो हमने सोचा कि चलो कुछ साल अपने पटना को ही देते हैं। अपनी पटना की बहुत सारी चीज़ें हैं जो नेशनल लेवल पे किसी ने शेयर नहीं करी है, चाहे वो छठ की बात हो, चाहे वो दशहरे की बात हो, होली की बात हो, या फिर अपने किसी फेस्टिवल की बात हो, अपने Bihar की बात हो। हमने Bihar रिलेटेड, Bihar को आ, अपने तरीके से दिखाने की कोशिश की, वीडियो बनाने शुरू किए जिसमें बिहारियों को कैसा समझाता है, लाइक टिपिकल वर्ड्स जो पहले चलते थे, हमने बनाई। बहुत लोगों का प्यार मिला। मुझे याद है कि हमने पहला पहला वीडियो बनाया था कि Bihar में होली कैसे खेली जाती है, लाइक पहले कैसा होता था, then again how change time, ऐसे करके लोगों ने बहुत प्यार दिया। फिर हमारी सफ़र की शुरुआत वहीं से हुई, बहुत सारे Videos बनाए। दूसरे या तीसरे वीडियो में हमने बात करी थी Bihar की बेरोज़गारी के ऊपर, जिसमें कहानी थी कुछ ऐसी कि एक गांव का लड़का है, पटना तैयारी करने आया, फिर तैयारी करके पैसों की दिक्कत के कारण घर चला गया। वो गाय भैंस को चारा खिला रहा है, ऐसी चीज़ें चल रही है। बाकी वो ज्वाइनिंग लेटर आता है जिस समय वो गोबर उठा रहा होता है और उसमें कहानी है कि गोबर से सने हाथ से जब हमने ज्वाइनिंग लेटर देखा तो मेरे आंख में आंसू थे और पापा ने कहा कि तुम कर लिए जो करना चाहते थे। कुछ इस तरी-, तरीके की ऑथेंटिक कहानियाँ जो Bihar में अभी भी एग्जिस्ट करती हैं, उस तरीके से हमने वीडियो बनाए, बहुत वायरल हो गया। यकीनन आज भी लोग मिलते हैं तो उस वीडियो के डायलॉग्स टू डायलॉग्स उनको याद होता है। Viral Kalakar जब तक से Bihar में था तब तक से हम Bihar के लोगों को ज़्यादा रखते थे, Bihar के आर्टिस्ट को ज़्यादा काम करने के लिए, अ, प्रोत्साहित करते थे, उनसे ही काम करवाते थे। एंड then again जब हम दिल्ली में हैं, आप यकीन नहीं करोगे मेरे टीम में सारे ऑलमोस्ट Bihar से ही हैं और ये कोई लॉबीबाजी नहीं है, हमें पसंद है तो हम रहते हैं, और भी लोग हैं और भी काम करते हैं। कहने का मतलब ये है कि Viral Kalakar एक ऐसा फ्यूचरिस्टिक चैनल बनाने का थॉट है हमारे दिमाग में, एक ऐसा प्रोडक्शन हाउस जो Bihar की कहानियों के साथ साथ संघर्ष की कहानियाँ कहें और कुछ वर्थ क्रिएट करे। तो मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आपको सपोज करो कि अभिनेता बनना है या यूट्यूबर बनना है तो ज़रूरत नहीं है भाई कि आप लाख डेढ़ लाख अभी खर्च करें, क्योंकि शुरुआत सबकी बेसिक से होती है, सबकी शून्य से होती है। आप भी वैसे करो, पढ़ाई करते हुए भी आप यूट्यूब चैनल बनाना चाहते हो वो कर लो, धीरे धीरे शुरुआत करो। जब लगे कि ये मेन काम हो सकता है, इससे अर्निंग हो सकती है, कुछ ड्रीम्स हो, हो सकते हैं पूरे, फ्यूचर दिख सकता है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, चूज योर इंस्पिरेशन वाइजली। कहने का मतलब ये है कि आप बनना चाहते कुछ और हैं, आपने अगर मुझे इंस्पिरेशन मान लिया कि इनकी कहानी तो अच्छी है, मैं भी अभिनेता बनूंगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। सबके सपने अलग होते हैं, सबका संघर्ष अलग होता है, and yes we all know सबके फ्यूचर्स अलग होते हैं। तो ये डिसाइड करना है कि आपको आपका इनर विल क्या कहता है, कि आप किस चीज़ में बेहतर हो या क्या मन कर रहा है करने का। तो वही बात, चूज योर इंस्पिरेशन वाइजली। हमें किसी गलत इंसान से इंस्पायर नहीं होना है, हमें खुद में देखना है कि व्हाट आई कैन डू, मैं, मैं क्या अपने ड्रीम्स को पूरे करने के लिए काम कर सकता हूँ। फिर पता चल जाएगा। आप रिसर्च करो क्या प्रोफेशन अच्छा लगता है, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको लगता है इसमें नॉलेज या पढ़ाई गेन करने से आपको बहुत इंटरेस्ट आ रहा है। उस तरीके से आप डिसाइड करो कि फोटोग्राफर बनना है कि आपको डायरेक्टर बनना है कि अभिनेता बनना है कि देन अगेन अकेडमिक्स में जाना है, किसी भी तरीके से। तो अगर आप Viral Kalakar जैसे चैनल में काम करना चाहते हैं हमारे साथ मिलकर, तो आप हमें मेल भी कर सकते हैं viral kalakar at the rate Gmail dot com पे। कहने का मतलब ये है कि आज आप जिस सपने की तैयारी कर रहे हैं वो जब पाँच साल बाद आपको सफल होते हुए दिखेगा ना, मेरी तरह भी आप बहुत बलशाली फील कीजिएगा। और ये कहानी अनवरत है, बड़ी यात्रा है, बड़ा बड़ा सफ़र है, बड़ी मंजिल है, रास्तों पे धीरे धीरे चलने की कहानी है। मैं बस इतना ही कहूँगा कि आ, वो स्प्लेंडर प्लस की बाइक जो सेकेंड हैंड में खरीदी गई थी, जिस पे डिसाइड हुआ कि बेटा हमारा पटना जाएगा, और विद इन तीन चार साल बाद अपनी खुद की नई गाड़ी लेते हैं, कार। ये सब ऐसी चीज़ें हैं जो बताने पे आपको मोटिवेशन मिलना चाहिए, अमूमन मिल मिलता ही है और शायद मिल भी रहा होगा। मैं बस ये कहना चाहूँगा कि अगर आप Bihar से हैं तो ये मत सोचिए कि आप उस गांव से हैं जहाँ नेटवर्क भी नहीं आता। मेरे गांव से भी नेटवर्क नहीं आता और लोग आज मेरे नेटवर्क की वीडियो बनाते हैं। कुल मिलाकर ये है कि Bihar की बहुत उर्वरक मिट्टी है, वहाँ के आप बीज हैं, खाद पानी की ज़रूरत है बस।
पेड़ बनते देर नहीं लगेगी। अमूमन भाषा में, आम भाषा में समझाए तो यह है कि जो आप करना चाहते हैं उसमें बस लग जाइए। कुछ साल, कुछ महीने, कुछ दिन के बाद वो सब कुछ आप अचीव कर लेंगे अगर आप लगे रहे। जैसी मेरी कहानी है, अभी भी बहुत कुछ अचीव करना बाकी है, लगे हुए हैं, आप सब भी कर लेंगे, मुझे यकीन है, क्योंकि आप Bihar से हैं। और Bihar जोश टॉक को बहुत बहुत धन्यवाद जो ऐसी आम सी कहानी को ख़ास बनाने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया।
इसने इसने ढेर सारा इंस्पायरिंग स्टोरी एक से एक बढ़ के बिहारी के एकरा पर देखेला मिलतो, जेकर नाम है josh Talks Bihar। तो जोश Talks Bihar के भाई बढ़िया से सब्सक्राइब वब्सक्राइब कर ले हूँ, घंटा उंटा दबा दे हूँ कि नोटिफिकेशन आते रहे। अरे जब मन होले उदास तो खोल लेल की josh Talks Bihar, ओकर बाद देखल की मन के तरोताजा कैलके, एकदम मोटिवेशन लेलके, काम शुरू कैलके, सफलता कैसे नहीं मिलते, एकदम मिलते, झंडा गाड़ देबो।